मूंगफली की समर की फसल की पैदावार दो गुना तक बढ़ सकती है। जी हाँ, सही सुना आपने। यदि आप मूंगफली की फसल में सिंचाई ड्रिप इरिगेशन से करेंगे तो मूंगफली की फसल में अच्छी पैदावार ली जा सकती है। अभी मूंगफली की पैदावार का राष्ट्रीय औसत प्रति हेक्टेयर लगभग 1.7 टन है। ड्रिप इरिगेशन सिस्टम अपनाने से मूंगफली की पैदावार के राष्ट्रीय औसत में भी अच्छी बढ़ोतरी होगी। अब आप कहेंगे मूंगफली की फसल में ड्रिप इरिगेशन से सिंचाई कैसे हो सकती है? तो चलिए हम आपको लिए चलते हैं भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर में, जहां मूंगफली की फसल में ड्रिप इरिगेशन से सिंचाई की जा रही है। ये एक डेमो फार्म है। इस खेत में मूंगफली की फसल में सिंचाई ड्रिप इरिगेशन से की जाती है। ड्रिप से सिंचाई करने पर मूंगफली के पौधे में पैक का पेनिट्रेशन जमीन में आसानी से हो जाता है, जिससे पौध में फुटाव अच्छा होता है और पैदावार बढ़ जाती है। आइए इसके बारे में और अधिक जानकारी लेते हैं आईएआरआई में वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर के परियोजना निदेशक डॉक्टर मान सिंह से।
हमारे देश में मूंगफली का जो उत्पादन है वो हमारे पड़ोसी चाइना देश से लगभग आधा है। हमें इसे बढ़ाने की ज़रूरत है। किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए उत्पादकता बढ़ानी ज़रूरी है और मूंगफली की खेती एक नकद खेती मानी जाती है। इसकी बहुत डिमांड है देश में और भी बाहर भी, इसे एक्सपोर्ट भी किया जा सकता है। तो इसलिए एक प्रयास किया गया है ड्रिप इरिगेशन की मदद से ग्राउंड नट की उत्पादकता कैसे बढ़ाई जा सकती है। इसके प्रयोग वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर में 2005 में मूंगफली निदेशालय जूनागढ़, जो आईसीआर की एक संस्था है, उससे किया गया, उसके कोलेब्रेशन से, और ये परिणाम बहुत अच्छे आए। लगभग इस सेंटर ने 11 सीजन में एक्सपेरिमेंट किए और ड्रिप से इस बात के पुख्ता सबूत मिले कि जो उत्पादकता किसानों के खेत पे आज पारंपरिक तरीके से वो कर रहे हैं खेती मूंगफली की, चाहे वो रेन फेड के तहत हो या सरफेस मेथड ऑफ इरिगेशन से कर रहे हो, उसकी तुलना में ढाई से तीन गुना बहुत ही आराम से उत्पादकता बढ़ जा रही है। टोटल उत्पादन इससे बढ़ जाएगा। ड्रिप इरिगेशन टेक्नोलॉजी के फ़ायदे ये हैं, ख़ासतौर से ग्राउंडनट के, मूंगफली के संदर्भ में, कि मूंगफली में फ्लावरिंग के बाद जो पेग बनता है वो उसे मिट्टी में घुसना होता है। ड्रिप इरिगेशन में ऐसी सुविधा है कि इससे इसके ज़रूरत भर की डेली जिसको पानी की जितनी ज़रूरत है उतना हम फ्रीक्वेंट इरिगेशन देंगे। तो पेग फ्लावरिंग और पेग फॉर्मेशन के समय पेग बहुत आसानी से ज़मीन में घुस सकता है और उससे पॉड फॉर्मेशन और उसकी मैच्योरिटी को ये मेथड एक्सेलरेट कर देता है। जो संभावना अगर बीच में ड्राई स्पेल आ जाए, ज़मीन सूखी है तो पेग को पेनिट्रेशन में आसानी नहीं होती है, चाहे वो रेन फेड की सिचुएशन हो या सरफेस मेथड ऑफ इरिगेशन में, उसमें आप रोज़ इरिगेशन नहीं दे सकते हैं, इरिगेशन का अंतराल रखना पड़ता है, इसमें हमारे कंट्रोल में होता है। तो इसलिए हम इससे बहुत ही आसानी से इस टेक्नोलॉजी की मदद लेकर के पानी भी बचा सकते हैं और गर्मी में जहाँ पे पानी की उपलब्धता है, इससे हम मूंगफली का उत्पादन बढ़ा सकते हैं, किसानों के आमदनी उससे बढ़ सकती है। कारण है कि ये नकद क्रॉप है, कैश क्रॉप है, ये तुरंत मार्केट में सेल होती है और इससे उनकी उत्पाद मतलब घर की आर्थिक स्थिति सुधर जाएगी। थोड़ी बहुत टेक्नोलॉजी के बारे में ये बताना है कि ना आम तौर पे लोग कोई भी नई चीज़ आप शुरू करें तो पहले उसका विरोध करने लगते हैं कि भाई मूंगफली में तो ड्रिप इरिगेशन है नहीं, लेकिन कोई भी नई चीज़ करने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि इसके फ़ायदे क्या हैं। इसके फ़ायदे ये हैं कि सीमांत किसानों को, लघु किसानों को, मझोले किसानों को विभिन्न परियोजनाओं के माध्यम से, विभिन्न स्कीमों के माध्यम से सब्सिडी मिल रही है और उसकी मदद से किसान कम खर्च करके इसे लगा सकते हैं। और लगाने के बाद एक बार अगर उनके खेत पे हो गया और उसकी सफलता लोगों ने देख ली तो अपने आप ये टेक्नोलॉजी मूंगफली के क्षेत्र में, मूंगफली की खेती करने में इसकी उपयोगिता काफ़ी बढ़ जाएगी और अच्छे उत्पादन के संयोग बन जाएंगे और किसानों की आमदनी इससे बढ़ सकती है।
तो किसान भाइयों, यदि आप भी मूंगफली की फसल की पैदावार बढ़ाना चाहते हैं तो अपने खेतों में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम लगवाकर उससे सिंचाई करें। इससे दो फायदे होंगे, एक तो पैदावार बढ़ेगी और दूसरा पानी की भी बचत होगी। ड्रिप इरिगेशन सिस्टम लगाने के लिए बागवानी विभाग सब्सिडी भी देता है।